हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर मम्मी कर रही हैं लिपाई पुताई थोड़ा थोड़ा सर्दी पड़ रही थी तभी का ये ब्लॉग है। तो देखिए मम्मी जो है तो यहाँ पर मिट्टी से ढेग लगा रही हैं घेर घेर मतलब अगल बगल और बीच में गोबर से लिपाई होगी। तो ये ना फरवरी के टाइम का ब्लॉग है। मैं अपने मायके गई थी तो वहीं पर मैंने ये वीडियो शूट किया था। तो मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। और भाभी यहाँ पर जो भतीजी है इसे तैयार कर रही हैं स्कूल के लिए, क्योंकि ना इसे जाना है स्कूल। और मेरी ना तबीयत ख़राब थी तभी मैं आई थी मायके। तो यहाँ पर मम्मी लिपाई कर रही थी। तो ये देखिए इतना लीप दिया है मम्मी ने। और बस जो ये वाला इस साइड का आँगन बचा हुआ तो यहाँ की लिपाई कर रही हैं। और यहाँ पर बैठी हैं दादी, ये देखिए दादी की ना तबीयत ख़राब रही है तो ये ना बहुत दुबली पतली हो गई है, पर अब ना ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मम्मी जो है तो मिट्टी लाल वाली तसले में फुला कर रख ली है इन्होंने, और अभी ये वाली सफ़ेद वाली मिट्टी जो है तो इसे सब बाल्टी में भिगो करके मतलब ये मिट्टी घट गई थी, इस वजह से मम्मी ने दोबारा से ये फुला दी है तो ये फूल जाएगी। और यहाँ पर देखिए नल जो है हमारा यहाँ पर नल है, तो ये नल ना गल गया था, इसे मुर्चा खा लिया था, तो फिर भैया ने समरसेबल डलवा दिया। तो देखिए मिट्टी फूल गई है और अभी मम्मी जो है तो ढिग लगाने लगी हैं। और देखिए पता है ना घर ना कच्चा हो या पक्का हो क्या फ़र्क पड़ता है, साफ़ सुथरा होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर दादी बैठी हैं और मम्मी पुताई कर रही हैं, और मम्मी ना बहुत जल्दी लिपाई पुताई कर लेती हैं। तो देखिए, और मेरे ना पापा नहीं है, मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो देखिए मम्मी जो है तो यहाँ पर ढिग लगा रही हैं। और पता है जब हम लिपाई पुताई कर देते हैं ना तो पक्के घर से भी ज़्यादा सुंदर लगता है कच्चा मिट्टी का आंगन, क्योंकि ना इसकी लिपा लिपाई पुताई कर दो और जब ये सूख जाए तो फिर देखो कितना, क्योंकि ना जो किनारे किनारे ढेग लगा दो, इसके बाद गेरू और गोबर से या लाल मिट्टी से लिपाई कर दो मतलब बीच में, तो फिर बहुत सुंदर लगता है, डिज़ाइन बन जाती है, अच्छा लगने लगता है देखने में। तो मम्मी ने जो है तो पूरे में ढीग लगा दी है और अभी करने जा रही हैं लिपाई। तो गोबर को सान लिया है मिट्टी से, देखिए अब पानी से, और ये है लाल मिट्टी जो हमारे यहीं पर मिल जाती है, मायके में ही, पहाड़ में मिलती है। सफ़ेद वाली मिट्टी भी मिल जाती है और ये लाल वाली मिट्टी भी मिल जाती है, ख़रीदनी नहीं पड़ती है, मम्मी वहीं से ले आती हैं बोरी में भर करके, साइकिल में रखवा करके। तो ये देखिए यहाँ पर कलर मिला दिया है, <laughs> गोबर में मिट्टी मिला दी है, तो देखिए कितना अच्छा लगने लगा है, कितना सुंदर लगने लगा है। और जब ये इसकी लिपाई होगी ना तो फिर जब सूख जाएगा तो फिर और ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पर दादी ब्रश करके आई हैं।
और हमारे घर की साफ़ सफ़ाई हमारे हाथों में ही होती है। जितना हम इसे साफ़ सुथरा करेंगे उतना ही अच्छा लगेगा, या फिर ये मिट्टी का हो या पक्का हो। अगर हम साफ़ सुथरा नहीं करेंगे तो वो चाहे पक्का हो या मतलब कैसा भी घर हो, वो भी मतलब बेकार से बेकार दिखने लगता है। तो मिट्टी या पक्के घर से या मिट्टी के घर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम अगर साफ़ सफ़ाई करते हैं तो यही मिट्टी का घर ना पक्के घर से भी ज़्यादा सुंदर लगने लगते हैं। देखिए तो उस साइड मम्मी ने लिपाई कर दी तो वहाँ का देखिए कितना सुंदर लग रहा है। जब सूख जाएगा तो फाइनली बहुत सुंदर लगता है देखने में। और यहाँ पर खटिया में ना मेरा भैया लेटा था छोटा वाला, और बड़ा वाला भैया ड्यूटी चला गया है। वो जॉब करते हैं तो वो ड्यूटी चले गए हैं, वो मुझसे बड़े हैं। तो यहाँ पर मम्मी लिपाई कर रही हैं और मतलब मेरी तबीयत ख़राब थी तो मैं मम्मी लीप रही थी तो मैंने कहा चलो मम्मी का वीडियो बना लेते हैं। आजकल YouTube बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है और लोग देखते भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और मैं ना काफ़ी दिन से सोच रही थी कि मैं डालूँ या ना डालूँ, मुझे लगा कि मतलब डाल दूँ तो फिर मम्मी डांटने ना लगे। तो मैंने कहा चलो जब वीडियो बनाया ही है तो शेयर कर ही देते हैं, बाद में जो होगा देखा जाएगा। और मम्मी तो नहीं वैसे डांटते, पर भैया डांटने लगते हैं कि क्या ये सब। और जब मैं बना रही थी तब उन्होंने देखा तभी डांट रहे थे, पर मैंने नहीं, मैं मानी नहीं, मैंने बना ही लिया। तो यहाँ पर देखिए मम्मी किस तरह से किनारे बना रही हैं और <laughs> मतलब इस तरह से डिज़ाइन कर देते हैं ना तो फिर और ज़्यादा देखने में अच्छा लगता है। और बच्चे भी मेरे दोनों यहीं पर है, सो आकृति को आप लोगों ने थोड़ा सा देखा होगा। ये देखिए, ये स्वेटर उतारे, आधा निपकाए मतलब पहने।
रुक ले भैया। दिखाओ किससे बात करा रहे हो? किससे बात करा रहे हो?
हेलो भैया प्रधान बाबा ये बउआ भगा बाठा लेबा आजा वहीं हेलो ये सब कर जल
हाँ इसको हाँ ये देखो भैया। हाँ
बाबा दुखड़िया के लबा जा।
हाँ
जल्दी आवा।
जल्दी आवा नहीं हम नहीं रख रही।
हाँ देख लो भैया।
तो ये मेरा भतीजा है, भैया, बड़े वाले भैया के दोनों बच्चे, वो वो लड़की यशस्वी और स्कूल चली गई यशस्वी और ये भतीजा, ये बहुत ज़्यादा बोलता है और देखने में भी बहुत ज़्यादा क्यूट है, बातें बहुत अच्छी करता है। तो देखा ना आपने, बोल रहा था बाबा मतलब दादी को लेवा जाओ वरना हम यहीं पर रखे रहेंगे। तो हमारे यहाँ मतलब जैसा बोलते हैं उसी तरीके से वो बोल रहा था और यहाँ पर मम्मी जो है तो बातें कर रही थी और लिपती भी जा रही थी और ये ना उठ नहीं रहा था। मैंने कहा अगर उठोगे नहीं तो मैंने इससे कहा कि अगर उठोगे नहीं तो मैं तुम्हारा भी वीडियो डाल दूँगी, पर ये ना कुछ बोला ही नहीं। तो मैंने कहा चल लेटा रहा है, मुझे क्या है, मैं तो अपना लिपाई मम्मी कर रही हूँ तो मैं मैं उसका वीडियो बना रही हूँ, तू आ जाए तो बाद में मत कहियो। तो बस ये ना लेटा ही रहा, तो मैंने कहा चल ठीक है। और मम्मी ना मेरी बीमारी के बात बारे में ही बात कर रही थी, क्योंकि ना मम्मी मेरे यहाँ गई थी और मुझे ना लिवा कर के आए थे, क्योंकि ना भाई छोटा वाला ये जो भैया लेटा है ये और मम्मी गए थे तो एक रात मेरे यहाँ रुके, इसके बाद कल भी भैया मुझे लिवा कर आ गए थे मोटरसाइकिल में, मम्मी और अंश बस में आए थे। तो बस ये नेक्स्ट डे का ब्लॉग है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुद गया था भाभी के दोनों बच्चे, तो भाभी का काम काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, इस वजह से भाभी ने लिपाई पुताई नहीं कर पाई थी। तो फिर मम्मी बोल रही थी कि शिवरात्रि भी आने वाली है, तो इस वजह से फिर मम्मी ने लिपाई पुताई की। और ये देखिए बाबू जो है तो डंडी लेके मार रहा है अंश को और आकृति को।
कुछ तो मम्मी ने इस वजह से लिपाई कर दी थी क्योंकि ना हमें गाँव भी जाना था तो मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो बच्चे भी मेरे साथ ही जाएँगे तो फिर कपड़े धुलने पड़ेंगे। चाचा चाची और बाबा ये लोग गाँव में ही रहते हैं और मेरे पापा जॉब करते थे, इस वजह से फिर हम लोगों ने यहाँ पर घर बनवा लिया था। तो मम्मी भैया लोग यहीं पर रहते हैं। तो बस तो अभी हमको कल गाँव जाना था, इस वजह से मम्मी ने कहा कि भाभी मतलब लिपाई पुताई कर नहीं पाएगी तो वह लिपाई पुताई कर देती हूँ, इसके बाद फिर कल चलेंगे। तो बस मम्मी ने इस वजह से मतलब लिपाई पुताई की, क्योंकि ना फिर शिवरात्रि भी आने वाली है और त्योहारों में तो ये सब करना ही होता है, वैसे भी करना होता है, लेकिन त्योहारों में मतलब मतलब ईज़िली करना ही पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए इसका काम कैसे लगा हुआ है बाबू का, ये पता नहीं क्या कर रहा था और दादी वहाँ पर नहा रही हैं। तो बस मम्मी ने ये वाला जो मतलब ये वाला वो था खूंट तो बस इसे लीप दिया। हमारे यहाँ ना खूंट ही बोलते हैं। तो ये बहुत बड़ा था तो इसमें ना काफ़ी टाइम लगा और इसके बाद फिर इस साइड का लिपाई करेगी मम्मी। और भाभी मेरी बना रही हैं खाना, क्योंकि ना भैया गए थे ड्यूटी और फिर मम्मी लिपाई कर रही हैं तो फिर भाभी अपना काम खाना पीना बनाती रहती हैं और मम्मी बाहर का काम कर लेती हैं। तो यहाँ पर बाबू पता नहीं ये क्या फैला रहा था, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा ये क्या कर रहा था। और अंश ने तो नहा लिया है और आकृति अभी नहाने के लिए रह गई है। थोड़ा थोड़ा सर्दी पड़ रही थी तो बच्चे ना जैसे यहाँ पर नल के यहाँ ना धूप रहता है तो धूप में ही नहा लेते हैं, वरना फिर तुरंत छाया भी आ जाती है। तो दादी नहा ले, इसके बाद फिर आकृति नहाएगी और मैं नहाऊंगी। और यहाँ पर ये छोटा वाला भैया है मेरा। तो फाइनली यहाँ पर देखिए पूरे आँगन में लिपाई कर दी है मम्मी ने और अभी मैं आप लोगों को इसका फाइनल लुक दिखा रही हूँ। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना, सपोर्ट करना, पसंद आए तो शेयर भी करना दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ। और यहाँ पर देखिए अंश ने भी नहा लिया है तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, धूप धूप निकल आई है तो सूख भी गया है, मम्मी अब नहा रही हैं। तो चलिए कल मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय। प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। यहाँ पर भैया बैठा हुआ है और आकृति ने भी नहा लिया है, तो कल मिलेंगे, अपना ध्यान।